नमस्ते दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, घर के काम हो या किचन के काम हो, अगर कुछ अलग तरीके से किए जाएँ तो काम भी आसान हो जाते हैं, साथ ही हम लोग बोर भी नहीं होते हैं। तो आज लेकर आए हैं कुछ ऐसे ही यूजफुल टिप्स जिनको अपना के आपके काम भी आसान हो जाएँगे, साथ ही आपके समय की भी बचत होने वाली है। तो फ़र्स्ट टिप है यहाँ पर एक्सपायर दवाओं को लेके। तो जो दवाएँ एक्सपायर हो जाती हैं, जिनको हम लोग फेंक देते हैं, तो इनको आप बिल्कुल ना फेंकें, ये भी बहुत ज़्यादा काम में आ जाती हैं। तो आपको करना क्या है, ले लेना है अच्छे से गर्म पानी और जो भी एक्सपायर दवा हो किसी भी प्रकार की, उनको आपको गर्म पानी में इस तरीके से डाल देना है, चाहे वो कैप्सूल हो या टैबलेट हो। तो डालेंगे वैसे ही आप देखेंगे दवा तुरंत ही गर्म पानी की वजह से इसमें घुलने लगेगी। आप देख सकते हैं जो मैंने इसमें टैबलेट डाली है घुल चुकी हैं। इसके बाद में आप चम्मच से इस तरीके से अच्छे से मिला दीजिए तो ये बन चुका है। इसको आप इस्तेमाल करिए किचन सिंक में। किचन सिंक में बहुत सारे बैक्टीरिया वगैरह हो जाते हैं, खाने पीने की चीज़ें जाने की वजह से या बैड स्मेल आने लगती है, तो आप इसको डाल देंगे तो दोनों चीज़ें ही समाप्त हो जाएँगी, ना ही इससे बैड स्मेल आएगी और ना ही बैक्टीरिया वगैरह बचेंगे। अगली टिप्स है यहाँ पर टमाटर को लेके। तो ये यह तरीका आप जब भी अपना सकते हैं, जब आप रोटियाँ वगैरह बनाएं और तवा गर्म रह जाता है, उसी गर्म तवे पर आपको टमाटर को कट करके इस तरीके से रख देना है और आपको लेना है कॉफ़ी पाउडर। टमाटर को अच्छे से इस तरीके से गर्म कर लेना है। गर्म करने से क्या होगा, जब आप इसके ऊपर कॉफ़ी पाउडर डालेंगे तो जो कॉफ़ी है अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएगी गर्म की वजह से। तो देख सकते हैं जैसी कॉफ़ी को डाला है तुरंत ही इसमें अच्छे से मिल गई है। तो इस तरीके से आपको इसको गर्मा गर्म ही बॉडी के किसी भी हिस्से में लगा लीजिए, हाथ पैर चेहरे में। तो इस तरीके से आपको इसको रब कर लेना है। यहाँ पर मैंने हाथ में लगा के दिखाया हुआ है, आप कहीं भी पूरे शरीर में इसको लगा सकते हैं। इस तरीके से आप इसको अच्छे से लगाने के बाद में इसको आपको थोड़ी देर सूखने के लिए छोड़ देना है। इसके बाद में आप जैसे ही 10 से 15 मिनट ये थोड़ा सा सूखने लगे फिर इसको साफ़ कर लीजिए। इससे क्या होगा, अगर आप चेहरे में लगाते हैं, जो चेहरे में डार्क सर्कल वगैरह हो जाते हैं वो इससे सही हो जाएँगे और हाथ पैरों में जो चमक वगैरह कम हो जाती है, सर्दियों में त्वचा मुरझा जाती है, वो भी इससे सही हो जाएगी और काफ़ी ज़्यादा चमक भी आ जाएगी। तो इस तरीके से आप हफ्ते में दो से तीन बार लगाएंगे तो आपको अंतर ज़्यादा समझ में आएगा। अगली टिप्स है यहाँ पर इस तरीके के चटनी या अचार के जार को लेके जब ये खाली हो जाते हैं और इनको हम लोग साफ़ करते हैं, इनमें कोई दूसरी चीज़ भरनी होती है तो इनकी स्मेल बिल्कुल नहीं जाती है। कितना भी हम लोग इसको सुखा लें, लेकिन क्या करिए आप ले लीजिए यहाँ पर दो से तीन लौंग और इस तरीके से गैस चूल्हा के ऊपर आपको लौंग को रख देना है। इसके बाद में आप इसको जला दीजिए। जैसे ही लौंग थोड़ी सी जल जाए, इसके बाद में आप गैस को बंद कर दीजिए तो आप देखेंगे इससे बहुत ही अच्छे से धुआँ जैसे निकलने लगेगा। तो तुरंत ही आपको इस तरीके से डिब्बे या बोतल को इसके ऊपर रख के और थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है, जिससे कि जो लौंग का धुआँ है इसमें अच्छे से भर जाएगा। इसके बाद में आप देखेंगे जो इसमें स्मेल आ रही थी वो समाप्त हो जाएगी। तो इस तरीके से आप किसी भी प्रकार के डिब्बे की स्मेल को समाप्त कर सकते हैं। अगली टिप है जूस निकालने को लेके। अगर आपको संतरे का जूस निकालना है और जूसर नहीं है तो भी आप आसान तरीके से जूस निकाल सकते हैं। सबसे पहले आपको छिलके को अलग कर देना है और इसकी कलियों को कुछ इस तरीके से निकाल के तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर आप जितना भी जूस निकालना चाहें उतनी संतरे को छील के और कलियों को इस तरीके से निकाल के अलग कर लीजिए। इसके बाद में आप ले लीजिए कोई भी छन्नी। छन्नी केवल स्टील की होनी चाहिए। इसके बाद आप किसी भी बर्तन में रख के और कलियों को आप इस तरीके से रख के गिलास या कटोरी की सहायता से आप इस तरीके से दबा दीजिए। जो सकरे मोरी की गिलास या कटोरी हो उसी से आपको दबाना है कुछ इस तरीके से। जैसे ही आप दबाएँगे आप देखेंगे तुरंत ही जूस निकलने लगेगा। तो ऐसे आप किसी भी प्रकार के फल का जूस निकाल सकते हैं, अनार वगैरह का भी जूस इस तरीके से निकाल सकते हैं, बहुत ही आसानी से निकल सकता जाता है। ऐसे आप बिना जूसर के जूस निकाल के तैयार कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं जूस कितने अच्छे से निकल के आ गया है। अगली टिप्स है आलू छीलने को लेके। जो नई आलू लाते हैं बाज़ार से और जब इनके छिलके पिलर वगैरह से निकालते हैं तो छिलका बहुत ज़्यादा मोटा निकलता है। आप क्या करिए, ले लीजिए इस तरीके की चाय छानने वाली छन्नी और जो इसके नीचे वाला हिस्सा होता है इससे आपको आलू को छीलना है। जैसे ही आप इसको चलाते जाएँगे आप देखेंगे जो आलू के छिलके हैं बहुत ही आसानी से निकल आएँगे। जब आप इससे आलू छीलेंगे तो टाइम भी कम लगेगा और साथ ही छिलके वगैरह भी बिल्कुल भी मोटे नहीं निकलते हैं। तो ऐसे आप नई वाली आलू को झटपट तरीके से छील के तैयार कर सकते हैं कम समय में और कम मेहनत में। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस आलू के जो छिलके हैं कितनी आसानी से निकलते जा रहे हैं। ऐसे आप बच्चों को भी दे दीजिए, बच्चे भी बहुत ही आसानी से ऐसे आलू छील के तैयार कर देंगे। अगली टिप्स है यहाँ पर आपको ले लेना है वैसलीन और क्या हुआ है कोलगेट पेस्ट। तो जितनी आप वैसलीन डालें उतना ही आपको इसमें कोलगेट पेस्ट निकाल लेना है। तो दोनों चीज़ों को आपको बराबर मात्रा में निकाल के और इस तरीके से अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इसको मैंने इस तरीके से बना के तैयार कर लिया है। इसका आप इस्तेमाल करिए जहाँ पर भी आपके घर में छिपकली वगैरह ज़्यादा आती हों, जहाँ पर भी कोई सामान वगैरह लगा होता है, जैसे कि टेलीविज़न है या घड़ी वगैरह है या जहाँ पर कोई तस्वीर वगैरह रखी होती है, अक्सर उसके पीछे छिपकली छिप जाती है, तो वहाँ पर आप इसको लगा दीजिए तो इसकी स्मेल से छिपकली बिल्कुल भी नहीं आएँगी। अगली टिप्स है बर्तन धुलने को लेके।
सर्दियों में जब भी हम लोग ग्लव्स वगैरह पहने होते हैं तो बिल्कुल भी बर्तन धुलने का मन नहीं करता है। तो आप क्या करिए, ले लीजिए इस तरीके की पॉलीथीन। पॉलीथीन थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए और ग्लव्स के ऊपर आपको इस तरीके से अच्छे से बांध लेना है। इसके बाद में आप जितने चाहें उतने बर्तन धुलिए, आपके हाथ वगैरह बिल्कुल भी गीले नहीं होंगे और ना ही हाथों में ठंडापन लगेगा पानी का। तो आप देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरीके से बांधा हुआ है, पन्नी वगैरह बिल्कुल भी नहीं खुलती हैं और साथ ही इसके अंदर पानी भी नहीं जाता है। बस पॉलीथीन थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए जिससे आप बर्तन वगैरह धुलें। तो यहाँ पर देख सकते हैं बर्तनों को मैंने धुल लिया है और जो हमने अंदर मोजे पहने हुए हैं बिल्कुल भी नहीं गीले हुए हैं और इसके अलावा हाथ भी बिल्कुल भी नहीं ठंडे हुए हैं। तो इस तरीके से आप सर्दी में हाथ को बिना भिंगाए बर्तन को साफ़ कर सकते हैं। अगर आपको आज के टिप्स पसंद आए हों एक लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हों सब्सक्राइब कर लेना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जिससे कि और भी लोग इन टिप्स का लाभ उठा सके।